Good evening friends and welcome back to YouTube channel. तो जैसे कि हम आपको बता रहे थे कि हमारा रिएक्शन चैनल इस रिएक्शन चैनल पे हम दो टू थाउज़ेंड टू के इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे की सीरीज़ को हम, का हम रिएक्शन दे रहे हैं, जिसमें आज हम रिएक्शन देने वाले चौथे वनडे इंटरनेशनल मुकाबले का। इससे पहले हम तीन वनडे इंटरनेशनल मुकाबलों की रिएक्शन दे चुके हैं, जिसमें टीम इंडिया दो एक से पिछड़ गई है इस सीरीज़ में। जी हाँ टीम इंडिया इस सीरीज़ में दो एक से पिछड़ गई है, क्योंकि जिम्बाब्वे ने दो मैचेस जीत लिए हैं और इंडिया सिर्फ़ एक ही मैच जीत सका था इस सीरीज़ में। तो <clears throat> जैसे कि इस सीरीज़ में जिम्बाब्वे ने दो एक से मज़बूत पकड़ हासिल कर ली थी, ये चौथा जो मुकाबला था, अगर ये मैच जिम्बाब्वे जीत जाती तो सीरीज़ जिम्बाब्वे के नाम हो जाती, लेकिन टीम इंडिया ने इसमें बहुत ही ज़बरदस्त पलटवार किया। हालाँकि इस मैच में भी उतार चढ़ाव हुए, टीम इंडिया हारने के कगार पे भी आ गई थी, लेकिन फिर भी टीम इंडिया ने अपने नर्व्स पे कंट्रोल रखा और ये मुकाबला बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से जीत कर दो दो से बराबरी की और सीरीज़ में वापसी कर ली। इस मैच में जीत के हीरो रहे थे युवराज सिंह, जो कि एक साल बाद टीम में कमबैक कर रहे थे और कमबैक में ही उन्होंने 80 रनों की शानदार पारी खेलकर, नॉट आउट 80 रनों की शानदार पारी खेलकर अपनी टीम को जीत दिला दी और ये पारी उन्होंने सिर्फ 60 गेंदों में खेली थी। 2002 2002 के सीज़न में 60 गेंदों में 80 रनों की पारी। आप खुद ही सोचिए युवराज सिंह किस कैलिबर के खिलाड़ी होंगे। हालाँकि युवराज सिंह ऐसे खिलाड़ी है जिनको पूरी दुनिया जानती है। युवराज सिंह ने 2007 और 2011 का विश्व कप जो इंडिया ने जीता था उसमें बहुत ही अहम रोल निभाया था, वो हम आगे के रिएक्शन वीडियोस में आपको बताएँगे। तो अभी फ़िलहाल चलिए शुरू करते हैं हमारा 2002 में जो मैच हुआ था इंडिया जिम्बाब्वे का चौथा ओडीआई मुकाबला, उसमें भारत ने किस तरीके से जीत हासिल की और टीम सीरीज़ में कमबैक कर लिया था। तो आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं इस मैच के इंफॉर्मेशन के बारे में। तो ये मैच खेला गया था लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम Hyderabad में। सीरीज़ का चौथा मुकाबला था और इस मैच में जिम्बाब्वे ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का निर्णय लिया था। हाँ, ये 50 ओवर का मुकाबला था जो कि डे नाइट मैच था। ये मुकाबला जो खेला गया था इसमें आइए दोनों टीम्स की पहले प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं हम। तो जिम्बाब्वे की प्लेइंग इलेवन थी Alistair Campbell, Dion Ibrahim, Travis Friend, Andy Flower, Grant Flower, Stuart Carlisle, Heath Streak, Douglas Marile, Tatenda Taibu, Douglas Hondo और पॉमी अम्बांगवा। ये थी जिम्बाब्वे टीम की प्लेइंग इलेवन। आइए आप देखते हैं इंडियन टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो इंडियन टीम में थे दिनेश मोंगिया, सौरव गांगुली, वीवीएस लक्ष्मण, राहुल द्रविड़, मोहम्मद कैफ, युवराज सिंह, अजीत अगरकर, अजय रात्रा, हरभजन सिंह, जहीर खान और मुरली कार्तिक। जी, तो इस मैच में अनिल कुंबले तो नहीं खेल पाए थे, तो उनकी जगह मतलब अनिल कुंबले पिछले मुकाबले में भी नहीं खेल पाए थे और इस मैच में भी अनिल कुंबले नहीं खेल पाए।
तो पिछले मुकाबले में तो शरणदीप सिंह खेले थे उनकी जगह, लेकिन इस मैच में उनकी जगह मुरली कार्तिक ने जगह ली थी शरणदीप सिंह की जगह, और संजय बांगर की जगह युवराज सिंह ने इस मैच में जगह ली थी। तो आइए दे शुरू करते हैं कि देखते हैं इस मैच में किस तरीके से जिम्बाब्वे ने पहले बैटिंग करके स्कोर किया। जिम्बाब्वे की तरफ से एलिस्टर कैम्बेल और डियोन इब्राहिम ने शुरुआत की और शुरुआत इतनी ख़राब रही कि तेरह रन पर ही उनके दो विकेटें गिर गई थी और दोनों विकेटें अजीत आगरकर ने लेकर भारत को एक ज़बरदस्त शुरुआत दिलाई थी उस मैच में। एलिस्टर कैम्बेल तीन रन छः गेंदों में, डियोन इब्राहिम अड़तीस रन चौहत्तर गेंदों में, जिसमें पाँच चौके उन्होंने लगाए थे। फिर ट्रेविस फ्रेंड बगैर खाता खोले पवेलियन लौट गए ज़ीरो रन तीन गेंदों में। फिर एंडी फ्लावर 89 107 गेंदों में। एंडी फ्लावर एक ज़बरदस्त बैट्समैन है, उन्होंने 89 बनाए थे 107 गेंदों में छः चौके उन्होंने लगाए थे। ग्रैंड फ्लावर चौवालीस रन अट्ठावन गेंदों में चार चौके लगाए थे उन्होंने। स्टुअर्ट कार्लाइल चालीस रन तैंतीस गेंदों में तीन चौके। स्टुअर्ट कार्लाइल ही वो खिलाड़ी थे जिन्होंने अपनी तेज़ तरार बैटिंग की वजह से स्कोर को 240 तक पहुंचाया। हीथ स्ट्रीक दस रन तेरह गेंदों में ज़ीरो रन गेंद में, सॉरी एक भी चौका नहीं लगा पाए वो। डगलस मरीलियर सिर्फ एक रन बनाए तीन गेंदों में और टटेंडा ताइबू not out तीन रन पाँच गेंदों में। तो इस प्रकार जिम्बाब्वे ने अपने आठ विकेटें खोकर 240 रन बना लिए थे और जिसमें सबसे ज़बरदस्त बैटिंग की थी इन उनके एंडी फ्लावर ने 89 रन की ये पारी खेली थी उन्होंने 240 में। इस 240 रन में जिम्बाब्वे को कुल मिला के 12 एक्स्ट्राज मिले थे। बॉलिंग यहाँ पर भी टीम इंडिया का कंसर्न रहा है, मैं आपको बताऊंगा कैसे। तीन लेग बाय दिए, सात वाइड और दो नो बॉल, सात वाइड और दो नो बॉल एक वनडे इंटरनेशनल में, ये कंसर्न का ही आ, मतलब चिंता का ही विषय है। तो आइए आप देखते हैं इनकी पार्टनरशिप्स। जिम्बाब्वे ने इस मैच, जिम्बाब्वे की तरफ से इस मैच में कौन सी कौन सी पार्टनरशिप्स लगी थी। तो जिम्बाब्वे की तरफ से इस मैच में सबसे ज़बरदस्त पार्टनरशिप लगी थी वो थी एंडी फ्लावर और ग्रैंड फ्लावर। दोनों फ्लावर ब्रदर्स की जो पार्टनरशिप लगी थी चौथे विकेट के लिए 96 रन की पार्टनरशिप थी ये। इसके अलावा फिर डियोन इब्राहिम और एंडी फ्लावर ने तीसरे विकेट के लिए छियासठ रन की पार्टनरशिप की और छठे विकेट के लिए स्टुअर्ट कार्लाइल और हीथ स्ट्रीक के बीच तीस रन की पार्टनरशिप हुई थी। इसके अलावा एलिस्टर कैम्बेल और डियोन इब्राहिम पहले विकेट के लिए तेरह रन की पार्टनरशिप और आठवें विकेट के लिए स्टुअर्ट कार्लाइल और टटेंद्र ताइबू के बीच सत्रह रन की पार्टनरशिप हुई थी। तो ये ज़बरदस्त बॉलिंग रही थी टीम इंडिया की तरफ से। आइए देखते हैं टीम इंडिया की तरफ से किसने किसने किस किस तरीके से गेंदबाजी की थी। तो स्टार बॉलर रहे टीम इंडिया के लिए उस मैच में अजीत अगरकर। दस ओवर में दो मेडन बत्तीस रन और चार विकेटें उन्होंने ली थी।
और अजीत आगरकर ने जो चार विकेटें ली थी वो है एलिस्टर कैम्बेल, जिनको राहुल द्रविड़ द्वारा कैच आउट करवाया। उसके बाद ट्रेविस फ्रेंड, जिनको अजय रात्रा द्वारा कैच आउट करवाया। फिर उसके बाद उन्होंने स्टुअर्ट कार्लाइल, उनको क्लीन बोल्ड किया मैच की आखिरी गेंद पर, और डगलस मरीलियर, जिनको वीवीएस लक्ष्मण द्वारा कैच आउट करवाया उन्होंने। हालाँकि पाँच विकेटें अजित आगरकर की हो सकती थी इस मैच में, क्योंकि उन्होंने टटेंद्र ताइबू का जो कैच हवा में उड़ा था उन्हीं की बॉलिंग पे आखिरी ओवर में, वो कैच पकड़ने में असमर्थ रहे अजीत अगरकर, वो कैच उनके हाथों से छूट गया था, वरना पाँच विकेटें उस मैच में उनकी मुकम्मल हो सकती थी। उसके बाद आइए देखते हैं दूसरे गेंदबाज जो सबसे सफल रहे वो है ज़हीर खान। दस ओवर में अट्ठावन रन देकर दो विकेटें ली उन्होंने, और ज़हीर खान ने जो दो विकेटें ली वो है एंडी फ्लावर, जिनको अजय रात्रा द्वारा कैच आउट करवाया, और हीथ स्ट्रीक, जिनका एक ज़बरदस्त क्लीन बोल्ड किया, और वो ऐसा बोल्ड किया था कि स्टंप ज़मीन से निकल कर बाहर गिरा था। इसके बाद फिर देखा जाए तो सौरव गांगुली ने नौ ओवर गेंदबाजी की, जिसमें छत्तीस रन देकर उन्होंने एक विकेट लिया, और वो विकेट था डियॉन इब्राहिम का। डियॉन इब्राहिम का उन्होंने राहुल द्रविड़ द्वारा कैच आउट करवाया था। फिर उसके बाद दस ओवर में चौवालीस रन देकर एक विकेट लिया हरभजन सिंह ने, और हरभजन सिंह ने ग्रैंड फ्लावर का विकेट लिया था दिनेश मोंगिया द्वारा कैच आउट करवा के। फिर इसके अलावा मुरली कार्तिक ने आठ ओवर गेंदबाजी की, सैंतालीस रन देकर कोई विकेट नहीं, और दिनेश मोंगिया ने दो, सॉरी, तीन ओवर में बीस रन देकर उनको भी कोई विकेट नहीं मिला। तो इस तरीके से भारत के सामने दो सौ इकतालीस रनों का टारगेट रखा गया था। तो दो सौ इकतालीस रनों का टारगेट चेस करने टीम इंडिया उतरी, जिसमें ओपनर आए दिनेश मोंगिया और सौरव गांगुली। तेज़ तरह शुरुआत दिलाई थी, हालाँकि तेज़ भी नहीं कह सकते, लेकिन ज़बरदस्त शुरुआत दिलाई थी दिनेश मोंगिया ने। चौके पे चौके, चौके पे चौके मारे जा रहे थे, पाँच चौके उन्होंने लगाए, तीस रन बनाए थे उन्होंने बत्तीस गेंदों में, जिसमें पाँच चौके उन्होंने लगाए। उसके बाद वो आउट हो गए। सौरव गांगुली ने इस मैच में भी निराश किया, क्योंकि उन्होंने सिर्फ सात ही रन बनाए थे सोलह गेंदों में। उसके बाद वीवीएस लक्ष्मण ने भी इस मैच में निराश किया, तेरह ही रन बना पाए इक्कीस गेंदों में, जिसमें दो चौके लगाए। और उसके बाद राहुल द्रविड़ ने थोड़ा रेजिस्टेंस दिखाया, बत्तीस रन बनाए छप्पन गेंदों में। राहुल द्रविड़ की ये इनिंग ऐसी थी कि उस वक्त उन्हें टिक कर खेलने की ज़रूरत थी और वो ही काम उन्होंने किया। एक भी चौका नहीं और कोई छक्का नहीं लगा पाए उस मैच में। और मोहम्मद कैफ अड़सठ रन बनाए उन्होंने एक सौ एक गेंदों में। हालाँकि ये दिख रहा है हमें कि 101 गेंदों में सिर्फ अड़सठ बनाए, लेकिन जो सिचुएशन की मांग थी उस हिसाब से मोहम्मद कैफ खेले और टीम इंडिया को जीत की तरफ लेकर गए। तीन चौके उन्होंने भी लगाए। उसके बाद आए युवराज सिंह, जो पूरे एक साल के बाद कमबैक कर रहे थे टीम इंडिया में। इतनी ज़बरदस्त इनिंग खेली उन्होंने, इतनी ज़बरदस्त इनिंग खेली उन्होंने कि <clears throat> match ही जिता दिया उन्होंने।
साठ गेंदों में अस्सी रन, आठ चौके और एक ज़बरदस्त छक्का उन्होंने लगाया था। उसके बाद आया अजीत अगरकर, नॉट आउट पाँच रन, तीन गेंदों में एक चौका उन्होंने लगाया। इस मैच में इंडिया को बारह नौ एक्स्ट्रास मिले, जिसमें एक लेग बाय, सॉरी, एक बाय, दो लेग बाय और छः वाइड, नो बॉल कोई नहीं था। छः वाइड भी देखा जाए तो ये कंसर्न का ही विषय है। तो बॉलिंग तो जिम्बाब्वे की भी कुछ खास नहीं रही। आइए अब देखते हैं इस मैच के टीम इंडिया के पार्टनरशिप्स के बारे में। तो पार्टनरशिप्स की अगर हम बात करें तो पाँचवें विकेट के लिए मोहम्मद कैफ और युवराज सिंह के बीच चौरानवे रन की पार्टनरशिप हुई थी। उसके बाद चौथे विकेट के लिए राहुल द्रविड़ और मोहम्मद कैफ के बीच छिहत्तर रन की पार्टनरशिप हुई। फिर पहले विकेट के लिए दिनेश मोंगिया और सौरव गांगुली के बीच तीस रन की पार्टनरशिप और दूसरे विकेट के लिए दिनेश मोंगिया और वीवीएस लक्ष्मण के बीच बीस रन की पार्टनरशिप हुई थी। फिर इसके अलावा युवराज सिंह और अजीत अगरकर छठे विकेट के लिए नॉट आउट अट्ठारह रन की पार्टनरशिप हुई थी। तो ये तो रही पार्टनरशिप्स के बारे में जानकारी। अब आइए देखते हैं जिम्बाब्वे ने गेंदबाजी किस प्रकार की थी उस मैच में। इस मैच में जिम्बाब्वे की तरफ से सबसे सफल गेंदबाज रहे थे ट्रेविस फ्रेंड। आठ ओवर एक बॉल एक मेडन बयालीस रन देकर दो विकेटें ली थी और जो दो विकेटें उन्होंने ली थी ट्रेविस फ्रेंड ने वो थे दिनेश मोंगिया। तीस रन, दिनेश मोंगिया को तीस रन पर आउट किया था एलिस्टर कैम्बेल द्वारा कैच आउट करवा के, और दूसरे थे वीवीएस लक्ष्मण, उनको विकेट कीपर टटेंदा ताइबू द्वारा कैच आउट करवाया उन्होंने। तेरह गेंद, तेरह ही रन बना पाए थे वीवीएस लक्ष्मण उस मैच में। इसके बाद दूसरे सफल गेंदबाज रहे थे ग्रैंट फ्लावर, आठ ओवर में इकतालीस रन देकर एक विकेट लिया उन्होंने, और ग्रैंट फ्लावर ने विकेट लिया था इंडिया के विकेट की, सॉरी इंडिया के वाइस कैप्टन उस टाइम के द वॉल राहुल द्रविड़ का, उनको क्लीन बोल्ड कर दिया था उन्होंने। और उसके बाद डगलस होंडो आठ ओवर अड़तालीस रन एक ही विकेट ले पाए और उन्होंने इंडियन कैप्टन सौरव गांगुली का विकेट लिया था। डगलस होंडो ने उनका विकेट लिया था ग्रैंट फ्लावर द्वारा कैच आउट करवा के। फिर इसके बाद हीथ स्ट्रिक ने आठ ओवर में छत्तीस रन दिए, कोई विकेट नहीं मिला उन्हें। पॉमी अम्बांगवा आठ ओवर एक मिनट सत्ताईस रन, उन्हें भी कोई विकेट नहीं मिला। और डगलस मरीलियर आठ ओवर में सैंतालीस रन, कोई विकेट नहीं मिला उन्हें भी। तो इस प्रकार भारत ने ये मुकाबला पाँच विकेटों से जीत लिया था। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस सीरीज़ का पांचवा जो मुकाबला था वो इंडिया ने किस प्रकार वो मैच जीत कर सीरीज़ तीन दो से अपने कब्ज़े में ले ली थी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you, good bye and take care.